नमस्कार मेरे सभी प्यारे साथियों, वो साथी जो कर रहे हैं neet की तैयारी या फिर इलेवेंथ की कक्षा में है, ट्वेल्थ की कक्षा में है, सो उन सब साथियों के लिए आज का ये जो स्पेशल इंफॉर्मेटिव वीडियो है वो बहुत कुछ कहेगा कि आपको कैसे अपनी चीज़ों को शेड्यूल करना है, distractions से कैसे बचना है, और अगर आप इस जाल के यानी कि distractions के जाल में फंसे हुए हैं सो कैसे इसको आपको अवॉइड करना है। तो this is all about distraction. और यहाँ पर जो distractions है, distractions बच्चों कई प्रकार के होते हैं, बहुत सारे तरीके हैं distractions के, लेकिन यहाँ पर जो बात होगी वो बात होगी बेटा टेक्नोलॉजी distractions की, यानी कि डिजिटल distractions. आजकल तो सबके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, चाहे उस मोबाइल फ़ोन में आप रील देख लें, चाहे आप व्हाट्सएप चैट कर लें, चाहे कोई भी सॉन्ग सुनना है सॉन्ग सुन लें, यूट्यूब वीडियो देख लें, सारी ही चीज़ें सिर्फ क्या है, एक क्लिक पर मौजूद है। तो आइए देखते हैं क्या है आज इन्फॉर्मेटिव वीडियो में और कैसे ये आपको हेल्प कर सकता है। और मुझे पूरा भरोसा है ये जब वीडियो आप देखेंगे सो आप खुद ही अपने गाइड और अपने मेंटोर बन जाएंगे। चलिए देखते हैं कैसे। सो अवॉइड distractions. क्या आपका मन पढ़ाई में नहीं लगता या उससे हटता है? क्या आप भी इस जाल में फंसे हुए हैं? क्या आप भी इस जंजाल में, जाल में, जाल मतलब क्या, कैसा मकड़े का जाल, कॉब वेब, मकड़े के जाल की तरह ये जो distractions है इसमें आप फंसे हुए हैं? चलिए देखते हैं क्या कहता है। सो बेटा distractions होता क्या है, व्हाट इज distraction? सबसे पहले देखिए, हम उसको डिजिटल या टेक्नोलॉजिकल distractions तो बाद में कहेंगे, पहले distractions को ही समझे कि distractions होता क्या है। So distraction is the process of diverting the attention of an individual or a group from desired area of focus and thereby blocking or diminishing the reception of desired information, है ना। सो, इसको हिंदी में क्या कहेंगे? ध्यान भटकाना किसी व्यक्ति का या किसी समूह का, यानी कि किसी ग्रुप का ध्यान वंचित क्षेत्र से हटाने और इस प्रकार की वांछित सूचना की प्राप्ति को अवरुद्ध या कम करने की प्रक्रिया है distractions. यानी कि क्या हो रहा है यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों, या तो आप खुद या तो आपका समूह, यानी कि सपोज आपका कोई एक फ्रेंड सर्कल है, है ना, सो वो सब क्या लगे हुए हैं distractions में, मोबाइल में, टीवी में, टेक्नोलॉजी में, कोई गेम खेल रहे हैं। लेकिन मैं तो ये कहूँगी प्यारे साथियों, ऐसा ग्रुप बनाएं जो कि क्या करे, फोकस रहे, जो डिटरमाइन करे कि आपके जो छोटे-छोटे गोल्स हैं उसको पूरा कैसे करना है। सो ऐसे ही फ्रेंडशिप और ऐसे फ्रेंडशिप गोल ज़रूर बनाएं। सो distractions देखिए क्या क्या है distractions. Distractions की जो लेमन लैंग्वेज में मैंने जो अभी समझाया कि ये सबसे पहले क्या मतलब ध्यान को भटका देती है। सपोज आप कोई किताब पढ़ रहे हैं, किताब पढ़ रहे हैं, आपका फ़ोन बजा, आप क्या सोचते हो, यार एक बार देखो किसका मैसेज है, यार एक बार देखो कौन सा रील आया है। सो वो जो बज़ है ना, वो जो पॉप आउट हो रही है चीज़ें, वो ही चीज़ें डिस्ट्रैक्शन का कारण है, क्योंकि मोबाइल आजकल कितना यूज़र फ्रेंडली है, वो आपके हाथ में ही मौजूद है, है ना। सो आप क्या करते हो, उसको यूज़ करते हो और आप अपने आप को क्या करते हो, धोखा देते हो, यानी कि आप अपने आप को ही उस जंजाल में फंसा रहे हो। अब देखिए क्या है डिस्ट्रैक्शन, डिजिटल डिस्ट्रैक्शन होता क्या है। Lack of ability to pay attention and lack of interest. आपका इंटरेस्ट क्या है, पढ़ाई करना या कोई भी गेम खेलना। आप देख रहे हैं आजकल जितने भी बच्चे जो पहले आउटडोर गेम खेलते थे, अब वो सब सीमित होकर के, यानी कि सीमित होकर के डिजिटल वर्ल्ड में ही घूम रहा है। आप गेम तो खेलते हो लेकिन क्या करते हो, डिजिटल वर्ल्ड टेक्नोलॉजी वाले गेम खेलते हो। आप क्रिकेट खेलना भूल गए हो, आप बास्केटबॉल खेलना भूल गए हो, आप बाहर जाकर के रनिंग करना भूल गए हो। ऐसा लगता है कि यार चलो मोबाइल देख लेते हैं। दूसरा क्या है, ग्रेट इंटेंसिटी, नोवेलिटी और attractiveness of something other than the object of attention. Distraction दोनों प्रकार का होता है बेटा जी। कैसा डिस्ट्रैक्शन होता है बेटा जी आपका, एक्सटर्नल भी और इंटरनल भी। एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन कैसे होता है, यानी कि ऊपरी तौर से, बाहरी तौर से डिस्ट्रैक्शन कैसे होगा। It includes like visual trigger. आपने कुछ देखा और आपको लगा यार ये रील तो बहुत अच्छा है, चलो देखते हैं। सो यूट्यूब भी क्या करता है, आपको वही रिकमेंडेशंस देता है, देता है कि नहीं? अगर बताइए जो आप चीज़ देख रहे हैं उसी की ही रिकमेंडेशन आपको मिल रही है, तो आप क्या करोगे, आप अपना कोर ऑफ इंटरेस्ट वहीं पर लगा दोगे, फोकस वहीं पर लगा दोगे। सोशल इंटरेक्शन, देखिए सामाजिक रूप से आपको इंटरेक्शन ज़रूर करना चाहिए, लेकिन सामाजिक रूप से, उस सामाजिक रूप को आप फेसबुक, स्नैपचैट या व्हाट्सएप तक सीमित ना रखें, है ना। We all are social animal, हम सामाजिक प्राणी हैं, हमें जाना चाहिए, मिलना चाहिए, नेबरहुड में अपने दोस्तों से मिलकर बात करें, बैठ के बात करें, खेलें कूदें। Music, text messages and phone calls, यही तो सब डिस्ट्रैक्शन के कारण है प्यारे बच्चों। फिर इंटरनल डिस्ट्रैक्शन यानी कि आंतरिक तौर पे क्या होता है, भूख ना लगना, यानी कि अगर आप मोबाइल पे लगे हो, अगर आप टीवी देखे जा रहे हो, अगर आप चैटिंग किए जा रहे हो, क्या होता है, you don't feel like कि मुझे भूख नहीं लग रही, नहीं मुझे कहीं नहीं जाना, मेरा मूड नहीं है, मुझे फैटिग, मैं थक गया हूँ। ऑब्वियस सी बात है आप थक जाएंगे भाई, मेंटली थक जाएंगे, ठीक है। वरिंग, आपको चिंता होती है उसको इतने लाइक मिले, मुझे ये लाइक्स ही नहीं मिले, क्या मेरी वीडियो अच्छी नहीं है? बिल्कुल अच्छी है, क्यों नहीं अच्छी है, but you will start worrying. आप अपनी चीज़ों को क्या करते हैं, उसके बारे में चिंता करने लगते हैं। डे ड्रीमिंग, आप दिन में ही दिन के ख्याली पुलाव यानी कि सपने देखते हैं। So both external and internal distraction is very very harmful. प्यारे बच्चों, अब देखिए उसी चीज़ को मैंने हिंदी में बताया है कि बाहरी विकर्षणों से और आंतरिक विकर्षण से आप कैसे इफेक्ट होते हैं, है ना। सो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई हुई हैं और आपकी ये रुचि को ख़त्म कर देता है या कम कर देता है, किसी भी चीज़ पे आपको फोकस नहीं रहने देता है। समझ रहे हैं इस चीज़ को? नाउ अब देखो बेटा जी, अब देखिए क्या होता है अगर आप किसी चीज़ पे फोकस हैं, तो प्लीज़ अपना ध्यान उस पर रखें, केंद्रित करें, तभी तो आप क्या करेंगे, अपने छोटे छोटे गोल्स को अचीव कर पाएंगे। सो, यहाँ पर मैं ये बताऊंगी कि किस तरीके से आप डिजिटल डिस्ट्रैक्शन से किस तरीके से ट्रिगर्ड हैं। ठीक है जी, ये देखिए क्या है डिजिटल डिस्ट्रैक्शन। यहाँ पर आप ये जितने भी सिंबल्स हैं, सारे सिंबल्स को आप जानते हैं बहुत अच्छे से, लेकिन सबसे बड़ा जो डिस्ट्रैक्शन यानी कि टेक्नोलॉजी के, देखो टेक्नोलॉजी के मेरिट्स और डीमेरिट्स यानी कि उसकी उपलब्धता और उसका क्या नेगेटिव पॉइंट है, पॉजिटिव पॉइंट, सब आप जानते हैं। तो क्यों ना टेक्नोलॉजी को पॉजिटिवली यूज़ किया जाए, नहीं तो नेगेटिव यूज़ करने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं। प्यारे साथियों, इस सबको देखिए, reels, mobile phone, television, social media, visual triggers, यही हैं जो आपको distract कर रहे हैं, आपको अपने गोल से हटा रहे हैं। क्या सोर्सेज हैं, इन्हीं सोर्सेज को देखें, पहचानें, ठीक है। और क्या करना है, इनसे बचना है, इनसे बचना है, बिल्कुल। तो क्या कर सकते हैं, how to ditch the digital distraction, कैसे डिजिटल डिस्ट्रैक्शन को हम धोखा दे सकते हैं, यानी कि वो आपके मन को पढ़े, आप उसके मन को पढ़ के अपने आप को चेंज कर लें, है ना। कि कुछ बात ये समझ में आ रही है? चलिए देखते हैं कैसे क्या कर सकते हैं। You set a timer for 25 minutes on your phone. 25 minute का टाइमर सेट करिए। कोशिश ये करिए कि ये 25 मिनट का जो मेरा छोटा सा गोल है, जब तक मैं इसको पूरा नहीं कर लूँगा या नहीं कर लूँगी, मैं मोबाइल नहीं छूऊंगी या छूऊंगा, नहीं देखूंगा। ठीक है जी। दूसरा क्या है, a cluttered room versus a clean organise study space. आप जहाँ पढ़ रहे हैं उस रूम को क्या करना है, आपको साफ सुथरा रखो ना यार, उसको ऑर्गेनाइज रखो, उसको ऐसा ना करो कि वो बड़ा ही कैसा लगे, हैपहजार्ड, यानी कि बहुत सारा क्या उसमें क्या रहे, बिखरा हुआ ना लगे, बिल्कुल सुलझा हुआ लगे। तो आप क्या होगा, आपके व्यक्तित्व का भी विकास होगा, आप कॉन्फिडेंट भी होंगे और आपका पढ़ाई में भी बहुत अच्छे से मन लगेगा। तीसरी चीज़ क्या है, a phone screen with an application blocker activated. आप क्या करें, जो भी एप्लीकेशन आपके मोबाइल फ़ोन में है उसमें आप क्या लगा रहे, एक ब्लॉकर लगा लें ताकि वो पॉप आउट ना हो कि क्या मैसेज आया है, उसको आप म्यूट कर सकते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, ज़रूर इस चीज़ का ध्यान दें। चौथा, you finishing a task and then treating yourself with a break. आपने क्या किया, सुबह उठ करके अपने छोटे छोटे गोल्स को डिसाइड कर लिया, उन गोल को पूरा करने के लिए आपने क्या किया, कुछ नहीं किया। आपने उस गोल को पूरा करने के लिए जो सोचा था उस पर आप फोकस रहे और उसके बाद आप ब्रेक लीजिए, ब्रेक लीजिए। उस ब्रेक में क्या करना है, मोबाइल देखना है? बिल्कुल भी नहीं। हाँ, कभी देख भी सकते हैं, लेकिन आप ये सोचिए कि उसमें क्यों ना मैं ज़रा एक राउंड मार के आ जाऊं, क्यों ना मैं उस टाइम को थोड़ा सा अपने पेरेंट्स से बात कर लूं, क्यों ना मैं अपने किसी पेरेंट्स से मतलब फेस टू फेस बात कर लूँ, इज इट ओके? सो क्यों ना मैं उस समय कुछ पजल खेल लूँ, है ना। सो कुछ गेम खेल लीजिए, पजल जैसे सुडोको हो गया जो आपके न्यूज़पेपर में आता है, आप सुडोको खेल सकते हैं, आप क्रॉसवर्ड्स खेल सकते हैं। वो क्या करेगा, वो आपके आईक्यू लेवल को बढ़ाएगा ही और आपको बहुत ही ज़्यादा फोकस रखेगा। प्यारे साथियों, तो इस तरीके से छोटे-छोटे ब्रेक ज़रूर लीजिए पढ़ाई के बीच में। A well organized study plan on a board. आपके सामने, आप सपोज एक टेबल चेयर पे बैठ के पढ़ते हैं तो सामने एक बोर्ड होता है, उस बोर्ड पर आपको अपना स्टडी प्लान ज़रूर लगाना चाहिए। मैं टाइम टेबल की बात नहीं कर रही हूँ, मैं छोटे-छोटे गोल्स की बात कर रही हूँ जिसको आपको रोज़ सुबह उठकर कर डिसाइड करना है। और यही सो-, यही सारे गोल्स हैं जो आपको अपना खुद का मेंटर बना देंगे। आप खुद ही अपने आप के क्या हो जाएंगे, मेंटर हो जाएंगे, गाइड हो जाएंगे, टीचर हो जाएंगे। आप खुद अपने आप को कहेंगे भाई जब तक मेरा ये गोल पूरा नहीं होगा मैं कहीं पर भी डिस्ट्रैक्शन का जो भी सोर्स है उसको यूज़ नहीं करूँगा। सो, इस तरीके से क्या करिए, आप ऑर्गेनाइज्ड वे से स्टडी प्लान करें। A timer counting down, you showing regret on losing time. क्या होता है, सुबह से लेके शाम तक आप क्या करते हो, जो भी आप, आपने दिन में सोचा था वो आपने पूरा नहीं किया, जो भी आपको मिलता चला गया आप उसको एक्सेप्ट करते गए। एक्सेप्ट मत करिए, ठीक है जी, क्योंकि शाम को क्या होगा, आप बोलोगे यार पूरा दिन निकल गया, मैंने तो अपने गोल को अचीव ही नहीं किया। सो अगर इस गोल को अचीव करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने आप को रिग्रेट करना पड़ेगा। लेकिन प्यारे बच्चों, वो जो समय चला गया है क्या वो लौट कर आएगा? कभी नहीं आएगा। इसीलिए क्या करना है, A timer counting down, you showing regret on losing time. You have lost your time. आपने अपना समय खो दिया है, ठीक है। और इसी के साथ मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि सच में अगर आपको इस, इन सारे ही डिस्ट्रैक्शन से बचना है, सो क्या करना है, बहुत ज़्यादा अटेंटिव रहना है कि यस जो मैंने फोकस किया है मैं वो करूँगा। तो देखिए, कोई भी competitive exam हो, आईआईटी हो, जेई हो, बोर्ड एग्जामिनेशन हो, क्लास में टॉप करना हो, आप ज़रूर टॉपर लिस्ट में होंगे और आप सारे ही डिस्ट्रैक्शन से बच करके आप अपनी हेल्थ को भी सुधारेंगे, हेल्थ, फिजिकल हेल्थ भी और मेंटल हेल्थ भी। तो आइए साथियों, we should promise here on this platform of RWA tuition classes कि हम जो भी सोचेंगे उसको ज़रूर करेंगे और आप अपने आप से ही प्रॉमिस करिए कि यस जो मैंने सोचा है वो मैंने कर दिया है। थैंक यू सो मच। और प्लीज़ जो मैंने आज बताया है उसको ज़रूर, कुछ नहीं तो कुछ तो फॉलो करें। जय हिंद।